हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग आपके पाठ्य पुस्तक में संकलित कविता भगवान के डाकिए का अध्ययन करेंगे। और ये कविता राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखी गई है। आप जानते हैं कि राष्ट्रवाद के एक बहुत बड़े कवि हुए हैं और हमारा सौभाग्य है कि वे इसी क्षेत्र के हैं, बरबीघा क्षेत्र के हैं। बरबीघा उनकी कर्म भूमि रही है। यहाँ के हाई स्कूल में वे सबसे पहले प्रधानाध्यापक रहे हैं दिनकर जी, और उनकी ढेर सारी रचनाएँ, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी जैसी रचनाएँ, कालजयी रचनाएँ हुई हैं जो सदा सर्वदा हमारी प्रेरणा का स्रोत है। यह कविता भगवान के डाकिए, ये भी एक वैसी ही महत्वपूर्ण कविता है, छोटी सी कविता है किंतु भाव बहुत बड़ा है। यह सभी मनुष्य और सारा संसार प्रकृति के अधीन है और प्रकृति के लिए सब समान है, इसी भाव को व्यक्त करने वाली यह कविता है। भगवान के डाकिए, डाकिया का अर्थ आप जानते हैं, जो हमें चिट्ठी पहुंचाता है उसे डाकिया कहा जाता है, यानी जो हमें संदेश देता है, चिट्ठी के माध्यम से हमारा संदेश ही तो आता है। तो यहाँ भगवान का डाकिया कौन है, अर्थात भगवान के यहाँ से संदेश कौन लेकर आता है, उसी के विषय में इस कविता में चर्चा होगी कि अर्थात भगवान का संदेशवाहक, आप भगवान के डाकिए से इसको समझ सकते हैं कि ईश्वर के संदेशवाहक के संबंध में है कि पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं। प्रकृति का चित्र आ गया, पक्षी और बादल भगवान के डाकिए हैं। प्रश्न है भगवान के डाकिए कौन है? पक्षी और बादल। अब प्रश्न आपके मन में उठेगा ना कि भाई पक्षी और बादल ये डाकिया कैसे है, भगवान का डाकिया? जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं, हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बांचते हैं। अभी आपको अगर दूसरे महादेश में जाना हो, दूसरे देश में जाना हो, तो आपको अपना वीज़ा बनवाना पड़ेगा, पासपोर्ट बनाना पड़ेगा, अपने देश से अनुमति लेनी होगी, उस देश से अनुमति लेनी होगी, तब आप वहाँ जा सकेंगे। वहाँ भी आपको ढेर सारे वहाँ के संविधान और नियमों में बंध कर रहना होगा। आप पर ढेर सारे प्रतिबंध होंगे, आप ये नहीं कर सकते हैं, वो नहीं कर सकते हैं, ये सारा कुछ।
लेकिन यहाँ कवि इशारा इस ओर कह रहा है कि जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं, पक्षी कहीं से कहीं चला जाता है। आपने माइग्रेटिंग बर्ड्स को सुना होगा, वो, वो उसकी सामर्थ्य होती है कि एक देश से है दूसरी देश में प्रवासी पक्षी चले जाते हैं, वहाँ से भारत चले आते हैं। उनको कोई रोकने वाला नहीं है, उन पर कोई वीजा, कोई पासपोर्ट लागू नहीं होता है। स्वच्छंद रूप से वे जा सकते हैं एक महादेश से दूसरे महादेश तक। बादल, आपको पता नहीं है आकाश में उठने वाला बादल कहाँ से आ रहा है। यहाँ वही है कि पक्षी और बादल अर्थात स्वतंत्र रूप से प्रकृति में विचरण करने वाले ये जो पक्षी और बादल हैं, ये भगवान के डाकिए हैं। लेकिन हम तो समझ नहीं पाते उनकी क्या, उनका क्या संदेश है, भगवान ने उनके माध्यम से क्या हमको कहला भेजा है, ये हम तो समझ नहीं पाते हैं। पर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बाँचते हैं। दोनों हो गया ना, एक भगवान का डाकिया कौन, पक्षी और बादल कवि ने मान लिया है। और वो जो चिट्ठियां लाते हैं उसको पढ़ते हैं कौन, तब पेड़ पौधे पानी और पहाड़, अर्थात प्रकृति के वे अंग ही डाकिया हैं और प्रकृति ही उसको पढ़ने वाली भी है। बादल, पेड़ पौधे और पानी सबसे जुड़ा हुआ है। पहाड़ पर बादल बरसता है, बरसता तो हम पर भी है, लेकिन हम उसको उस रूप में नहीं करते हैं। हम भी इसी रूप में पानी को देखते हैं कि हमारे पौधे को वो पानी मिला कि नहीं। अभी आप बादल की प्रतीक्षा कर रहे हैं, सोच रहे हैं, सारे किसान सोच रहे हैं कि भगवान कब बरसें, पानी बरसे। क्यों? पानी के लिए नहीं, बादल के की ओर इशारा नहीं है। हमारा इशारा है कि जब बादल बरसेगा तो फसल होगी, धान की खेती सूख रही है वो उपजेगा। तो बाँचने वाला कौन हुआ? बादल की भाषा को पढ़ने वाला कौन हुआ? वो पौधा, वो पेड़, वो पहाड़ और पानी। इसीलिए कवि यहाँ कह रहे हैं, दिनकर जी स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हम नहीं समझ पाते हैं कि पक्षी और बादल क्या संदेश लेकर आए हैं, लेकिन पेड़ पौधे बादल और पानी ये उसको अच्छी तरह समझते हैं। हम तो केवल यह आंकते हैं, कवि का कहना है कि हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पंखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। बस इतनी छोटी सी कविता है, लेकिन ये विश्व बंधुत्व की भावना बताने वाली कविता है। पूरे संसार को एक रूप में देखने का भाव इसकी पंक्तियों में व्यक्त हुआ है। कवि कहते हैं कि हम तो केवल यह आंकते हैं आंकते हैं माने समझते हैं, जानने का प्रयत्न करते हैं। आंकना माने अनुमान लगाना। जैसे कोई कहे कि जरा ये आंको तो कि इसका कितना दाम होगा तो आंकना का मतलब हुआ अनुमान लगाना। तो हम तो केवल यह अनुमान लगाते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। बड़ी दूर की बात है। अर्थात सुगंध को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचने के लिए कोई प्रतिबंध, कोई नियम, कोई रोक टोक नहीं है। यहाँ प्रकृति की स्वच्छंदता और साथ साथ हम जो आपस में एक देश दूसरे देश से सीमाओं के लिए युद्ध करते हैं, अभी आप देख रहे हैं ना, भारत, चीन, पाकिस्तान या पूरे विश्व में हर देश एक दूसरे से लड़ने के लिए तैयार होता है, जिसके कारण विश्व युद्ध होते हैं। प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, दो विश्व युद्ध हो चुके हैं। हम लोग कह रहे हैं कि अब तृतीय विश्व युद्ध की तैयारी है। ये सारा क्या है? ये इसीलिए है ना क्योंकि हम बांट रहे हैं। ये कह रहे हैं कि ये हमारा देश है, ये हमारी धरती है, ये पहाड़ हमारा है, ये पानी हमारा है, ये नदी हमारा है, वो तुम्हारा है। ये जो बांटने की प्रक्रिया है ये हमारे लिए है, बादल के लिए नहीं है। इसीलिए एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। आप अपने घर में अगरबत्ती जलाते हैं, सुगंध फैल रही है, पड़ोसी से आपका झगड़ा है, आप नहीं चाहते हैं कि उसके घर में सुगंध जाए, आपके पास कोई उपाय नहीं है। आप अगर जलाएँगे तो उसकी सुगंध आपके शत्रु पड़ोसी के घर भी जाएगा ही। हिंदुस्तान में अगर कुछ होगा तो हिंदुस्तान की सुगंध पाकिस्तान जाएगी, पाकिस्तान की दुर्गंध हिंदुस्तान आएगी। इसको हम बचा नहीं सकते हैं। भाव यह है कि दो देशों की सीमाएँ प्रकृति के क्रियाकलापों को नहीं रोक सकती है, एक दूसरे के यहाँ सुगंध को आने से, दुर्गंध को आने से नहीं रोक सकती है। अर्थात एक देश में होने वाली घटनाओं का प्रभाव दूसरे देश में पड़ना ही पड़ना है। एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ अर्थात वह सुगंध जो एक देश से दूसरे देश को जा रही है, हवा में तैरते हुए पक्षियों की पाखों पर तिरता है। यानी जो पक्षी उड़कर एक देश से दूसरे देश में जा रहे हैं, उन पंछियों के पंखों पर वह सुगंध सवार हो जाती है और दूसरे देश में पहुँच जाती है। पक्षियों की पाखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है।
कितनी दूर की बात है कि अभी जो बादल आपके यहाँ आकाश में दिखाई पड़ रहा है, वह कहाँ से आ रहा है, ये आपको नहीं पता है कि वो पाकिस्तान से आ रहा है कि चीन से और जापान से। आज वैज्ञानिक आप हैं, आप वैज्ञानिक तो देख रहे हैं कि हाँ समुद्र से उठा है, समुद्र से उठकर इधर आ रहा है, उधर जा रहा है, सारा कुछ। लेकिन सच्चाई तो यह है कि वह स्वच्छंद रूप से ऊपर चला जाता है, भाप बनता है और भाप बनकर पानी बनकर गिरता है, अर्थात कहीं भी वह बरस सकता है। उसके बरसने पर कोई प्रतिबंध, कोई रोक नहीं है कि यहाँ नहीं बरसो, कोई चाह कर भी उसको नहीं रोक सकता है। पाकिस्तान यह नहीं कह सकता है कि हमारे यहाँ की नदी से उठा हुआ ये भाप है, ये पानी बना है, ये भारत में कैसे बरसेगा। उसके चाहने से कुछ नहीं होगा। हम अगर चाहेंगे कि हमारे यहाँ बंगाल की खाड़ी से उठा है और वो अफगानिस्तान नहीं जाए, ये नहीं हो सकता है। वो स्वतंत्र है। यानी एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। अर्थात देशों का यह विभाग, यह अंतर जो आज के समय में इतना ज़्यादा दिखाई पड़ता है, एक दूसरे के शत्रु बने हुए हैं लोग जमीन के लिए, अपनी सीमाओं के लिए इतना संघर्ष हो रहा है, ये सारा संघर्ष व्यर्थ है। पूरी कविता छोटी सी कविता है, लेकिन भाव यही है कि प्रकृति के लिए कोई सीमा नहीं है, कोई बंधन नहीं है। और प्रकृति को यहाँ भगवान अगर माना जाए, अगर आप नास्तिक भी हैं, ईश्वर के राम कृष्ण को आप नहीं मानते हैं, लेकिन प्रकृति को तो आपको मानना पड़ेगा। सूर्य, चंद्रमा, नक्षत्र, तारे, पेड़ पौधे, नदी, पहाड़, ये जो प्रकृति के अंग हैं, इन्हीं अंगों को आप भगवान मान लें और यही भगवान के डाकिए हैं पक्षी और बादल। वे एक देश से संदेश लाते हैं, दूसरे देश तक पहुंचाते हैं। एक देश का पानी, एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर बरसता है, क्योंकि वह स्वच्छंद है। एक देश की सुगंध दूसरे देश की सुगंध तक जाती है। ये हम भले नहीं समझ पाते हैं, लेकिन पेड़ पौधे, बादल, पेड़ पौधे, पहाड़, पानी, ये पक्षी और बादल के द्वारा लाए गए संदेश को समझते हैं। यहाँ आपके प्रश्न और अभ्यास में है कि कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के डाकिए क्यों बताया है।
इसकी चर्चा मैंने प्रारंभ में ही की है कि डाकिया का काम होता है संदेश पहुंचाना। तो पक्षी और बादल हमें संदेश देते हैं। एक देश से सुगंध लाते हैं, हमारे यहाँ लाते हैं, इसे पता चलता है कि वहाँ ऐसी सुगंध है। हमारे यहाँ से वहाँ जाता है, वहाँ पता चलता है कि भारत की सुगंध आ रही है यहाँ। चूँकि ये प्रकृति के ऐसे अंग हैं जो हमें एक महादेश से दूसरे महादेशों में जाकर वहाँ की प्रकृति का संदेश देते हैं, इसलिए इन्हें भगवान के डाकिए कहा गया है। बादल, कल्पना कीजिए कि अफगानिस्तान से उठा हुआ बादल है तो वो अफगानिस्तान का वातावरण लेकर आ रहा है हमारे यहाँ। हम तो नहीं समझ पाते हैं, हम तो देख रहे हैं कि बादल है, बादल है तो है, बादल होने से क्या होता है, बादल का तो होना ही है। लेकिन कभी यहाँ यह कह रहे थे कि पेड़ पौधे तो समझते हैं उसकी भाषा। आप देखते होंगे पशुओं की बोली को पशु ज़्यादा समझता है, हम लोग नहीं समझते हैं कि कुत्ता भौंक रहा है, बस हम लोग केवल जानते हैं कुत्ता भौंक रहा है। लेकिन वह भौंक कर क्या कह रहा है इसको दूसरा कुत्ता बड़ी अच्छी तरह समझ जाता है। आप देखते होंगे कि आप कहीं से जा रहे हैं रात में, आ एक कुत्ता कहीं पर आप पर भौंका, और वैसे ही आसपास जहाँ भी उसकी आवाज़ गई वे कुत्ते भी जवाब देने लगते हैं, भौंकने लगते हैं। मतलब वो अपनी भाषा में उसने समझाया है कि अरे देखो एक अजनबी यहाँ आया हुआ है हमारे इलाके में, और आपको देखते होंगे कि दस कुत्ता एक साथ घेर लेता है। हम तो नहीं समझ पाए कि पुकार रहा है कि आओ आओ देखो हमारे यहाँ नया आदमी आया। तो वैसे ही हम भले नहीं समझ पाए, लेकिन पक्षी, पहाड़, पानी, ये पेड़ पौधे, ये पक्षी और बादल के द्वारा लाए गए संदेश को समझते हैं। हम तो केवल यही आंकते हैं, यही अनुमान लगाते हैं कि एक देश की धरती, चूँकि धरती तो समूची है, एक है, भगवान ने तो एक ही धरती बनाई है, तो एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सुगंध, वह सौरभ पक्षियों के पंखों पर तिरता है और एक देश का पानी दूसरे देश भा, एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। उसको आप नहीं रोक सकते हैं। यहाँ इशारा इस ओर है कि हम चाहे लाख सीमाएँ बना लें, लेकिन प्रकृति के लिए कोई सीमा नहीं होती है। प्रकृति को एक देश से दूसरे देश में, एक महादेश से दूसरे महादेश से जाने में कोई रोक नहीं सकता है, टोक नहीं सकता है और प्रकृति स्वच्छंद है। सूरज की किरणें अच्छी जगह, बुरी जगह, सब जगह पड़ती हैं। अगर सूरज की किरणों को रोकते हैं तो हम, अभी हम एक छत के नीचे हैं, एक छप्पर के नीचे हैं, सूरज की किरणें हम तक नहीं पहुँच रही हैं। ये सूरज का दोष नहीं है, हमारा दोष है कि हमने उसकी किरणों को अपने तक आने से रोक रखा है। अभी हम अपनी सीमाओं को तोड़ दें, इस छप्पर को हटा दें, छत पर चले जाएँ, तो सीधे हमारा जो है ना सूरज की किरणें पड़ने लगेंगी। सूरज की किरणें सुगंध वाले पौधों पर पड़ती हैं, फूलों पर पड़ती हैं, और वही सूरज की किरणें गंदे स्थानों पर भी पड़ती हैं। सूरज की किरणें तो भेद करती नहीं है, प्रकृति में तो भेद है नहीं, प्रकृति में तो कोई सीमा है नहीं। इसी बात की इशारा दिनकर जी यहाँ कर रहे हैं कि हम जो राष्ट्र की सीमाएँ, देश की सीमाएँ, महादेश की सीमाएँ बांधते हैं, वे बिल्कुल गलत है। प्रकृति के लिए कोई सीमा नहीं है। पक्षी और बादल के रूप में संदेश भगवान हमें देते हैं कि तुम इन सीमाओं को तोड़ो, और विश्व बंधुत्व की भावना का ही संदेश है। पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन-कौन पढ़ पाते हैं? तो स्पष्ट है कि पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ पढ़ते हैं, क्योंकि जिनका संपर्क होता है उनसे, पक्षियों से। पक्षी आकर पेड़ पर बैठते हैं, पहाड़ों पर बैठते हैं, बादल भी बरसते हैं। तो इस प्रकार से यही है। पक्षी और बादल प्रेम, सद्भाव और एकता का संदेश एक देश से दूसरे देश को भेजते हैं। ये किन पंक्तियों में है? तो पंक्तियाँ तो स्पष्ट है कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पाखों पर तिरता है। प्रकृति देश देश में भेदभाव नहीं करती, एक देश से उठा बादल दूसरे देश में बरस जाता है। ये किस पंक्ति में है? यहाँ है कि और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। आप इन पंक्तियों को उद्धृत कर देंगे। पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ क्या पढ़ पाते हैं? बस यही कि मनुष्य सीमाएँ जितनी बना ले, हमारे लिए कोई सीमाएँ नहीं है, प्रकृति के लिए कोई सीमा नहीं है। वह स्वच्छंदता पूर्वक एक देश से दूसरे देश में, एक महादेश से दूसरे महादेश में जा सकती है, अपनी सुगंध बिखरा सकती है, उसको मनुष्य चाह कर भी नहीं रोक सकता है।
एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है, कथन का क्या भाव है कि एक देश का प्रभाव दूसरे देश पर पड़ता है। एक देश की जो संस्कृति है, जो वहाँ की कला है, उसका प्रभाव दूसरे देश पर भी पड़ता है। आज हमारे यहाँ ढेर सारी संस्कृतियाँ आई हैं, उन संस्कृतियों का प्रभाव हम पर है। हम जहाँ जहाँ गए हैं हमारा प्रभाव उस पर है। हमारे यहाँ बुद्ध पैदा हुए थे और वे चीन थाईलैंड गए और वहाँ जाकर श्रीलंका गए, वहाँ जाकर उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया, तो यहाँ की सुगंध वहाँ गई। यही यहाँ इंगित करना है कि एक देश की संस्कृति, एक देश की परिपाटी, एक देश की भाषा दूसरे देश तक पहुँचती है, वहाँ उसका प्रचलन होता है। इस प्रकार संस्कृतियों का आदान प्रदान होता है, वही सुगंध है, वही संस्कृतियों का आदान प्रदान ही डाकिए के द्वारा लाई गई चिट्ठियाँ हैं। पक्षी और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को आप किस दृष्टि से देख सकते हैं, ये मैं बार बार इस कविता में बता चुका हूँ। इसलिए आपके सभी प्रश्नों का उत्तर आप जो है ना, सो आपको आसानी से मिल जाएंगे। मेरा विश्वास है कि आप इस छोटी सी किंतु महत्वपूर्ण कविता जो दिनकर जी की थी, भगवान के डाकिए, वे आप समझ चुके होंगे। और जहाँ समझ में नहीं आने वाली बात होगी, वहाँ हमारा विश्वास है कि जब वीडियो को आप गंभीरतापूर्वक देखेंगे, इत्मीनान से देखेंगे, तो निश्चित रूप से आपको सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, आपकी सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। धन्यवाद।